देवियों और सजनों नमस्कार आज की इस खुश्णुमा सुहावने सुभा में आप सबों का तह दिल से मैं स्वागत करता हूँ मैं श्री निरंजिन वर्माजी से दर्ख्वास करूँगा कि वो राजीव दिक्षित को मंच पर ले आए व्याख्यान से पहले मैं प्रभावती जैपर का सेवा केंद्र जो इस कारिक्रम के आयोजक हैं उनका में परिचे देना चाहूँगा यह एक ऐसी संस्था है जो पिछले 25 वर्षों से तमिलनाड के सुदूर गाओं से आर्थिक रूप से नहायत गरीब और दुर्भाग्य से जो पोलियो ग्रसित भी हैं ऐसे 200 बच्चों का वहां लालन पालन पढ़ाई लिखाई उनकी चिकित सा उनका खान पालन का कपड़ा सब कुछ मोहिया काया जाता है और यह करीब 35 किलो मिटर दूर यहां से गुड़वांचेरी गाओं में स्थित है आपको जब भी मौका मिलें किरपया वहां जाएं और देखें कितना बड़ा मानुवी कारी वहां हो रहा है और इस मानुवी कारी के पीछे जिस हस्ती का सबसे बड़ा हाथ है वो है हमारे देव सरूप आदरनी श्रिशोभा कान जी मैं उनसे आदर करूँगा दर्खवास करूँगा क्यों मंच पर आएं अब मैं मुखातिब हो रहा हूँ उसरी राजीव भाई की और राजीव भाई किसी परिचे के महताज नहीं है पुरा देश उन्हें जानता है कि उनका रास्ट्र चिंतन और जो रास्ट्री चेतना की बात को पिछले 15-20 वर्षों से करते आ रहे हैं उसने ऐसी जागरूपत का फैलाई है जिसके लिए लोग उन्हें हर बार सम्मानित करते हैं ऐसे राजीव भाई जहां भी राश्ट्री चिंतन की बात होगी जहां भी संस्कृति की बात होगी हमारी धरोहर की बात होगी वहां राजीव भाई का नाम शिर्स पे लिया जाएगा यह हम सब जानते हैं और आज वो हमारे रूप हमारे बीच में एक दूसरे अवतार के रूप में उपस्तित हुए हैं वो राश्ट्र धर्म की बात भी करेंगे लेकिन सबसे ज्यादा बात वो करेंगे हमारे स्वास् रहेगा तो राश्ट्र धर्म और राश्ट्री चेतना हम फैला पाएंगे इसलिए इन्होंने एक नया एक रूप लेके हमारे बीच में वो पस्तित हुए हैं और वो शरीर की बात करेंगे यह सरीर जो इस रिष्टी की सबसे बड़ी देन है इस पृत्वी पर यह सरीर जो ह हमें बताया है उन्होंने अपने अनुभों को गरंतों में लिखा है लेकिन जिसे हम पढ़ नहीं पा रहे हैं यह राजीव दिक्षित जी ऐसे हैं जिन्होंने आश्टांग सग्रा और आश्टांग हिर्दय जो रिशी वागभट ने लिखा था उस पर पिछले तीन वरसों से ऐसा सोद किया है उसमें इतनी गहन अध्यान किया है और उन्होंने हम लोगों के बीच में उसको लाने की कोशिस की है बहुत ही सरल और सहस तरीके से कि उन सूत्रों का अगर हम अपने जीवन में जो कि बहुत ही सरल है उसे अगर हम जीवन में उतारें तो हम बहुत ही बह एक नए अवतार के रूप में उपस्तिस राजीव दिक्षित को सौपता हूँ, उससे पहले मैं उन्हें सम्मानित करना चाहूँगा, मैं श्री बंसिलाल जी बजाज, जिन्होंने हमें मीडिया के रूप में बहुत अपने पत्रिका, मैं बहुत ज्यादा हम मैद्विया पूरा मंच राजीव दिक्षित को समर्पित है, और मैं चाहूँगा कि अपने मोबाइल फोन्स को या तो स्विच ओफ कर लें, या फिर उससे साइलेंट मोल्ड में डाल दें, क्योंकि स्वास्त के लिए या स्वस्त होने के लिए यह हमारा पहला चरण होगा, श्री राज एक बंधो, माताओ, बहनो, मैं बहुत आभारी हूँ, आप सभी का, और विशेश रूप से, श्री शोबाकान जी का, प्रदीब भाई का, निरंजन भाई का, मेगानी भाई, इन सब का बहुत आभारी हूँ, कि इन सब की प्रेरणा से, मुझे आपके बीच में एक ऐसे वि प्रेरणा मुझे पिछले 3-4 साल पहले हुई, जब मैंने भारत सरकार को एक पत्र लिखा था, मैंने भारत देश की सरकार के स्वास्थ मंतरी को एक पत्र लिखा था, ये जानने के लिए कि हमारे देश के लोगों की स्वास्थ की स्थति क्या है, हमारे देश की सरकार हर 10-10 साल में एक जनसंख्या की गणना कराती है जिसको सैंसस कहते हैं हमारे देश में तो जब सैंसस होता है तब उस समय ये भी गणना की जाती है कि कितने लोग बीमार हैं किन को क्या-क्या बीमारी है और कितने लोग स्वस्थ हैं कितने संपूर्ण स्वस्थ हैं कितने आधे स्वस स्वास्थ की इस्थिति क्या है तो हमारे देश के मंत्री महोदय के सच्छिव ने सेक्रेटरी ने उत्तर दिया कि देश के लोगों की स्वास्थ की जो इस्थिति है उसके लिए हम आपको पूरा डाटा भेज रहे हैं आप उसका अध्यन करके खुद अंदाजा लगा लीजें तो सरकार ने जो मुझ को डाटा भेजा वो एक दो पन्ने का नहीं था वो काफी छे सातसु पन्ने का मोटा सा एक पुलिंदा था उसमें जो सैंसस की रिपोर्ट थी वो पूरी उन्होंने लिखी थी वो पढ़कर मुझे बहुत परेशानी हो गई परेशानी क्या हो गई कि उसमें उन्होंने बताया कि लगबग 112 करोड़ लोग इस देश में रहते हैं और 112 करोड़ लोगों में स्वस्थ लोगों की संख्या गिंती की 25 से 30 करोड़ है बस 25 से 30 करोड़ लोग ऐसे हैं इस देश में जिनको स्वस्थ कहा जा सकता है जिनको किसी तरह का कोई रोग नहीं है शारीरिक रूप से भी और मानसिक रूप से भी बाकी जितने भी लोग है सबी को कुछ न कुछ तकलीफ हैं जैसे भारत सरकार के विशेशक्यों ने ये कहा कि पांच करोड लोग इस देश में हैं जिनको डाइबिटीज है मदमे हैं खराब बीमारी है दुनिया के जादतर डाक्टर कहते हैं कि ये जल्दी ठीक नहीं होने वाली बीमारी है और ये पांच करोड लोगों को हो गई है और विशेशक ये कहते हैं उस रिपोर्ट में कि अगर यही गती और रफतार से डाइबिटीज बढ़ती गई तो अगले 2014 तक लगबग 10 से 12 करोड लोगों को ये होगी फिर उस रिपोर्ट में उन्होंने कहा है कि 12 से 13 करोड लोग ऐसे हैं जिनको लंग्स इंफेक्शन की बिन बिन बीमारियां है जैसे दमा है, अस्थमा है, सांस फूलती है, ब्रॉंकियल अस्थमा है, ट्यूबर कुलोसिस है ऐसे 12-13 करोड लोग है फिर वो विशशग्यों की रिपोर्ट कहती है कि भारत में लगबग 15-16 करोड लोग हैं जिनको पेट का कुछ न कुछ तकलीफ है, जिनको पित्त की बीमारियों के द्वारा हम लोग अक्सर परिभाशित करते हैं गैस बनना, एसिडिटी होना, अलसर होना, पैप्टिक अलसर होना, हाइपर एसिडिटी होना वगएरा वगएरा और ये सब में पढ़ता गया और एक जगे लिखा हुआ था रिपोर्ट में बहुत परिशान करने वाली बात कि 20 से 22 करोड लोग हैं जिनको आँखों की कुछ न कुछ बीमारी है या तो कम दिखता है या बिल्कुल नहीं दिखता रात में नहीं दिखता दिन में दिखता है तो रंग का अंतर पता नहीं चलता हम लोग अंग्रेजी में उनको night blindness या color blindness या gluco में जैसी बीमारीों से परिभाशित करते हैं और ये पढ़ते पढ़ते में परिशान होता गया अंत में रिपोर्ट के आखरी हिस्से में सरकार की तरफ से ये बताया गया था कि ये सब बीमारियां तो हैं और सरकार इनके लिए क्या-क्या प्रयास कर रही है हर साल केंदर सरकार का बजट है इन बीमारियों को ठीक करने के लिए वो करीब 96,000 करोड रुपए का है परोक्ष और प्रत्यक्ष दोनों मिलाकर डाइरेक्ट और इन डाइरेक्ट फिर राज्य सरकारों के अलग-अलग बजट हैं उन्होंने बताया कि जैसे तमिलनाडू की राज्य सरकार का बजट 35,000 करोड का है आंदर प्रोदेश की सरकार का बजट 28,000 करोड का है ऐसे अलग-अलग राज्यों की सरकारों का बजट है केंदर सरकार का बजट और राज्य सरकार का बजट दोनों मिलाकर औसत मैंने निकाला तो लगबग एक सवाला करोड करोड का खर्चा है सरकार की तरफ से फिर ये पूरी रिपोर्ट पढ़ने के बाद और एक हिस्सा है रिपोर्ट का कि भारत की सरकार कहती है कि बिभिन बीमारियों का इलाज करने के लिए इस देश में जो डॉक्टरों की संख्या है जो रजिस्टर्ड हैं वो 23 लाख है MBBS, MDMS, BAMS मने आयरोवेद के और प्लस BHMS, होमियोपैथी के तीनों विधाओं के होमियोपैथी, आयरोवेद और एलोपैथी, तीनों मिलाकर सरकार कहती है कि 23 लाख डॉक्टर हैं जो रजिस्टर्ड हैं अब 23 लाख डॉक्टर और लगबग 70 से 75 करोड मरीज या बलकि 80 करोड मरीज तो मैंने हिसाब निकाला कि एक डॉक्टर कितने लोगों का इलाज कर सकता है अगर इमानदारी से कोई डॉक्टर सवेरे से शाम तक, सवेरे साथ बज़े से शाम, साथ बज़े तक क्लिनिक में काम करे तो जादा से जादा 50 लोगों को वो देख सकता है अब 23 लाख डॉक्टर है और 50 का उसमें गुणा कर दो तो बीमारों की संख्या और जिनका इलाज हो पा रहा है उनकी संख्या में जमीन आस्मान का अंतर है फिर मैंने एक दूसरा पत्र लिखा और मैंने स्वास्थवंत्री को ये कहा कि ये डॉक्टरों की संख्या तो परियाप्त नहीं है बीमारों का इलाज करने के लिए क्या सरकार की ऐसी कोई योजना है कि डॉक्टरों की संख्या बढ़ाई जाए तो बंत्री के यहां से पत्र आ गया कि भारत की सरकार और राज्यकी सरकारों ने अब तक जितने डॉक्टर्स बनाए हैं इनको बनाने में करीब 10 लाह करोड से जादा का खर्च हो चुका है अगर ये संख्या हम दुगनी करें तो 20 लाह करोड रुपए हमें चाहिए सरकार के पास इतना धन उपलब्द नहीं है इसलिए ये व्यवस्था कैसे आगे बढ़ेगी मालूम नहीं फिर मैंने भारत सरकार को याद दिलाया कि भारत सरकार ने एक अंतर राश्विय समझोता किया हुआ है जिसमें कई देश शामिल है और वो समझोते का टाइटिल है 2014 तक सभी स्वस्थ भारत में संद 2014 तक सभी को स्वस्थ हो जाना है ये सरकार का समझोता है तो 2014 तक कैसे होने वाला है मुझे नहीं लगता कि कोई होने की संभावना है और सरकार स्विकार करती है कि जिस गती से सरकार काम कर रही है अगर सभी हिंदुस्तानियों को स्वास्थ दिया जाए चिकित्सा दी जाए तो कम से कम साड़े तीन सो साल लगेंगे ये कैलकुलेशन मैंने कैसे निकाला हर साल जितने डॉक्टर इस देश में पढ़कर निकल रहे है एलोपेथी, होमियोपेथी और आयुरवेद के और उसमें देश का जो ग्रोथ रेट है 10% वो जोड़कर हर साल उनकी संख्या बढ़ती जाए तो साड़े तीन सो साल में सभी को चिकित्सा और स्वास्थ मिल जाएगा अब पता नहीं साड़े तीन सो साल में कितने जीवित बचेंगे और कितने यहां से चले जाएंगे अब मेरी एक जो दुख की बात है मन की वो ये कि साड़े तीन सो साल में जनसंख्या अगर जो बढ़ रही है उसको जोड़ दिया इसमें तो किसी को भी स्वास्थ कभी भी उपलब्द नहीं हो सकेगा जब ये जानकारी मुझे आई तो मैं बहुत परेशान हुआ और मैंने सोचा कि ये तो बड़ी गंभीर इस्तिती है फिलहाल पिछले कुछ वर्षों से मैं स्वामी रामदेव जी के साथ जुड़ा हूँ उन से जब मैंने इन सब विश्वों पे चर्चा की तो वो भी कहते हैं कि बात तो बहुत गंभीर है सबको स्वास्थ मिलना सरकार के बूते का और सरकार के दमपर और चिकित्सा जो चल रही है इस देश में उसके दमपर तो संभव नहीं है कोई और रास्ता ढूनना पड़ेगा अब दूसरा ढूनने के लिए मैंने भारत देश के कई बड़े चिकित्सकों से बात करना शुरू किया ऐसे वैद्धियों से बात करना शुरू किया जो आयुरुवेद के बड़े पंडित माने जाते हैं इस देश में विशेश रूप से एक वैद्धे हैं हारडी कर्थ पूना में रहते हैं और उनका भारत में बहुत बड़ा उचा इस्थान है आजकल हिंदुस्तान के आयुरुवेद चिकित्सा के जो विशेशग्य है वो उनको आधुनिक चरक कहते है इतनी उची इस्थिती है उनकी हरडीकरजी की उम्र उनकी लगबग 85 वर्ष हो चुकी है मैंने हरडीकरजी से कहा कि भारत की चिकित्सा की जो इस्थिती है वो ये है सरकार कहती है आप क्या मानते हैं तो उनका कि भारत में किसी को भी सरकार के भरोसे चिकित्सा कभी नहीं मिल सकती अगर कोई व्यक्ति चाहे तो अपनी चिकित्सा स्वयम करे तब ही रास्ता खुलेगा और कोई रास्ता नहीं हारडीकर जी ने एक दिन मुझे कहा कि तुम जानते हो 200 साल पहले हिंदुस्तान में लोग बीमार नहीं थे इतने तो मैंने का आप कैसे कहते हैं उन्होंने का स्टेटिस्टिक्स देख लो आंक्ड़े देख लो तो 200 साल पहले के भारत के लोगों के चिकट्सा और स्व offense के आंक्ड़े मैंने कट्टे कि ये जो अंग्रेजों की सरकार के द्वारा तैयार किये गए थे क्योंकि उस समय भारत में अंग्रेजों की सरकार चलती थी तो मुझे हैरानी हुई कि आज जितने बीमार हैं और उस समय जितने बीमार थे आज जितनी जनसंख्या है और 200 साल पहले जितनी जन संख्या है वो सब बातों को ध्यान में रखते हुए मैं अगर आपको सरल भाशा में कहूं कि अगर आज 100 प्रतिशत लोग बीमार हैं तो 200 साल पहले मुश्किल से 8 या 10 प्रतिशत लोग ही बीमार थे अब वो 8 से 10 प्रतिशत लोगों की चिकित्सा के लिए अंग्रे जोने ऐलोपेथी व्यवस्था यहां शुरू की थी जो शायद परियाप्त रही होगी क्योंकि बीमारों की संख्या बहुत कम थी आज बीमारों की संख्या हमारी कुल संख्या की 70 से 80 प्रतिशत हो गई है और ये चिकित्सा लगबग फेल हो गई है पिछले 60 वर्षों में आजादी के बाद आप सब ज्यानते हैं सरकार भी मानती है इस बात को कि जितना विकास हुआ है अलोपेथी चिकित्सा का जितने डॉक्टर बढ़े हैं जितनी दवाएं बढ़ी है जितने हॉस्पिटलस बढ़े हैं जितनी सुविधाएं बढ़ी हैं उतनी बीमारियां कई गुना गती से बढ़ गई अब ना हॉस्पीटल परियाप्त हैं ना डॉक्टर परियाप्त हैं आप अक्सर आए दिन अखवारों में समाचार पढ़ते होंगे टीवी पर देखते होंगे कि लोगों को बिना इलाज के मर जाना पढ़ता है बिना दवा के मर जाना पढ़ता है हॉस्पीटल के बाहर विचारे पड़े रहते हैं और डॉक्टर कहते हैं कि उनके उपर काम का इतना बोजह है कि वो सभी पेशन्ट को अटेंड नहीं कर सकते ये दोनों तरफ की बातें समझने के बाद मुझे वैद्दे हारडी करजी की बात समझ में आई कि सब लोग अपनी चिकित्सा करने लगें तो रास्ता खुलता है सभी के स्वस्थ होने का तो मैंने एक दिन हारडी करजी को पूछा कि क्या ये संभव है कि हर आदमी अपनी चिकित्सा खुद कर ले तो डॉक्टर की क्या जरूरत है तो उन्होंने कहा है कि डॉक्टर क्या करता है डॉक्टर क्या करता है आप से कुछ बातें पूछेगा आपको भूख लगती है कि नहीं प्यास लगती है कि नहीं नीद आती है कि नहीं खाना अच्छा लग रहा है कि नहीं वगरा वगरा और ये सब आप उसको बताएंगे ये सब बताने के बाद वो अपना conclusion आपको बताएगा कि आपको फलाना रोग हुआ है या आपको ऐसी तकलीफ हुई है मतलब क्या है डॉक्टर ने जो कुछ बताया आपके कहने पर वो कोई भगवान तो नहीं है ऐसा डॉक्टर तो कहीं नहीं है कि जो आप कुछ भी न कहो और बतादे के आपको ऐसा है शायद धाई-तीन सो साल पहले रहे होंगे ऐसे कुछ चिकित सक जो नाड़ी देखते ही बात करते थे कि आपने दस दिन पहले ये खाया हर्डिकर जी ने मुझे बताया कि ऐसे वैद दे रहे हैं इस देश में जो एक मिनिट आपकी नाड़ी पकड़ ले तो बता देंगे कि कल क्या खाया दो दिन पहले क्या खाया चार दिन पहले क्या खाया दस दिन पहले क्या खाया अब ऐसे लोगों की कमी बहुत है इस देश में संख्या भी कम है तो हारडिकर जी ने मुझे का कि आप जो बताते हैं डॉक्टर उस पर से अपना तै करता है लेकिन उसमें भी वो पक्का नहीं होता एलोपेथी चिकित सामें तो सिध्धान्त ही है ट्राइलेंड एरर ट्राइ ये बात हारडिकर जी के मुझे सुनी तो मुझे लगा कि वो आईरोवेथ चिकित सक है शायद इसलिए ऐसा बोलते होंगे फिर मैंने ये बात कनफर्म करने के लिए एलोपेथी के कई बड़े डॉक्टरों से बात की दिल्ली में मुंबई में वो कहते हैं कि देखो बात तो सही है लेकिन हम इसको जाहिर में नहीं कह सकते मने आप जैसे लोगों के सामने नहीं कह सकते कि हम सब trial and error पे काम करते हैं हम सब तीर चलाते हैं लग जाए तो ठीक है नहीं तो तुक्का है मने आपका जो इलाज किया जाता है वो एक कुछ assumptions के आधार पर है लेके वहां से चले आएंगे मैं आपको एक बहुत गंभीर बात कहना चाहता हूँ हिंदुस्तान के एलोपेथी चिकित्सा के शीरशस्त डॉक्टर जो इस देश में है उनकी एक संस्था है वो संस्था की एक conference में मैं चला गया था गलती से एक doctor मुझे पकड़के ले गया था मेरा जाने का तो कोई अधिकार नहीं था लेकिन doctor ले गया था वो कहता था कि तुम सुनना बस बैठके हम बात क्या करते हैं कुछ बोलना नहीं कुछ कहना नहीं react नहीं करना बस सुनना हम देखो क्या बातें करते तो उस conference में तीन दिन में बैठा रहा दिल्ली में जो बातें होती है वो आपको सुना दी जाएं तो आप किसी भी अलोपेथी चिकितसक के पास नहीं जाएंगे वो बिलकुल इस तरह से बातें करते हैं जैसे कोई कसाई बकरे को काटने से पहले बात करता है ऐसी इस्थती इस देश में आ गई है फिर तीन दिन सुनने के बाद मैं परिशान हो गया तो मैंने वो डॉक्टर से का मैं जाना चाता हूँ उसने का आप तुम समझ गए हम लोग क्या है तो मैंने का यह आपने मुझे समझाया क्यों तो मैंने का तुम एक काम कर सकते हो जो हम नहीं कर सकते कि ये बातें दूसरों को समझा दो ऐसी इस्थती है उसमें जो सबसे गंभीर बात होई थी वो मैं आपको एक वाक्य में कहना चाहता हूँ वो ये कहते थे सभी डॉक्टर एक दूसरे से सहमत होते हुए कि 250 वर्षों में एलोपैथी चिकित्सा ने एक ही काम किया है दर्द से लड़ने का बस इसके अलावा कुछ नहीं 250 वर्षों में एलोपैथी चिकित्सा ने एक ही रिसर्च किया है एक ही काम किया है एक ही शोद किया है वो दर्द से लड़ने का इसके आगे कुछ नहीं है और ये बात मैं बहुत घंटों घंटों सोचता रहा तब जाकर मुझे मन में प्रेरणा हुई कि मुझे तो भारत के लोगों को कुछ और बताने की जरूरत है तब मैंने हारडीकरजी को पूछा कि अब मेरे समझ में आया आप बताइए क्या करना चाहिए तो नहीं का देखो आयुरुवेद एक ऐसी चिकितसा पद्दिती है जिसमें महान महान लोगों ने चरक रिशी, शुशुरुत रिशी, बागवट रिशी, निघंटू रिशी, प गंभीरता से मनन करते रही है ये बात चरक ने भी कही है, शुशुरुत ने भी कही है, बागवट ने कही है, निघंटू ने कही है, पारशर ने कही है कि जो रोगी होता है वो सबसे अच्छा डॉक्टर हो सकता है क्योंकि उसको अपने दुख और तकलीफ का जितनी गहराई से महसूस हो सकता है, वो किसी भी डॉक्टर को नहीं होता, जो अपने दुख तकलीफ को गहराई से महसूस कर सकता है, वो चिकितसा भी कर सकता है, बस उसको कुछ ग्यान की जरूरत है, और कुछ ग्यान ज्यादा नहीं, थोड़ा सा ग्यान अगर उसके जीवन में ह तो वो कहते हैं कि वो हर तरह की बीमारी से लड़ सकता है और दूसरों को मदद कर सकता है उनके इस वाक्य से मुझे बहुत प्रेरणा होई कि जो रोगी है वो सबसे अच्छा चिकित्सक हो सकता है और आयुरवेद के जितने बड़े पंडित हैं वो भी मानते हैं इस बात को वो ये कहते हैं कि आयुरवेद का 85 प्रतिशत हिस्सा ये बात में आप सबको बहुत विनमरता पूरवक लेकिन गंभीरता से कह रहा हूं इसको आप कभी भूली अगा मत आपके जीवन के स्वास्थ और चिकित्सा का 85 प्रतिशत हिस्सा इतना सरल और आसान है कि आप स्वयम उसे कर सकते मात्र 15 प्रतिशत हिस्सा ऐसा है जिसमें आपको किसी विशेशक्य की मदद की जरूरत पढ़ सकती है मात्र 15 प्रतिशत अगर परसेंटेज में बात किया जाए तो आप जानते हैं 33 प्रतिशत पर आदमी पास हो जाता है और उसके उपर 2 डिवीजन, 3 डिवीजन और 60 पर तो 1 डिवीजन होती है 75 परसेंट पर तो डिक्स्टिंग्शन आ जाती है मैं 85 परसेंट की बात कर रहा हूँ बिना किसी विशेशग्य की मदद के बस 15 परतिशत हिस्सा है जिसमें किसी विशेशग्य की जरूरत है और आपको मैं एक आगे की बात कहता हूँ कि ये जो 15 परतिशत हिस्सा है आपकी जिंदगी का जिसमें आपको विशेशग्य की जरूरत पढ़ती है ये हिस्से में सबसे कम बीमारियां है सबसे कम बीमारिया माने जहां आपको विशेशग्य की आवशक्ता पड़े आपके जीवन में वो बीमारियों की संख्या सबसे कम है और जहां विशेशग्य की जरूरत नहीं है आपको अपने जीवन में वो बीमारियां सबसे ज़्यादा है इसका माने कि हम 85 प्रतिशत तो डॉक्टर होई सकते हैं कन्क्लूजन इस बात का ये है अब आप अगर 85 प्रतिशत से और बहतर डॉक्टर होना चाहते हैं तो बागवत रिशी कहते हैं कि अपने शरीर को थोड़ा जान लीजिए बस और वो दूसरी महत्तु की बात कहते हैं कि अपने भोजन को पहचान लीजिए शरीर को जान लीजिए भोजन को पहचान लीजिए तो वो कहते हैं आप 100% डॉक्टर हो सकते शरीर को जान लीजिए मतलब थोड़ा फिजियोलोजी थोड़ा एनोटोमी आज की भाशा में मैं कहूँ थोड़ा शरीर विग्यान आपको मालूम हो और ये बहुत आसान है आजकल कोई मुश्किल काम नहीं है भारत सरकार ने विभिन तरे की छोटी छोटी पुस्तकें छपा रखी हैं जो बच्चों को पढ़ाई जाती है NCRT के सिलिबस में अब तो ये आ गया है वो किताबें बजार में उपलब्द हैं आप खरीद लाइए और आपको थोड़ा फिजियोलोजी तो समझ में आई जाएगा थोड़ा बहुत एनोटोमी समझ में आ जाएगा शरीर के क्या-क्या अंग हैं अंगों के क्या-क्या उपांग हैं हिर्दय है तो कहां है लीवर है तो कहां है किड्नी है तो कहां है लीवर का किड्नी से क्या संबंद है किड्नी का हिर्दय से क्या संबंद है आपस के उनके इंटर रिलेशनशिप है अब तो एक चार्ट आता वो ये कि शरीर के अंगों के और उपांगों के जो नाम है वो जो भाशा में दिये गए हैं वो आपको थोड़ा कम समझती है तो आप आयुरवेद वाला ले लीजे वो आसानी से समझ में आएगा उनके आपस के संबंद वगरा वगरा मैं इस विशे पर जादा नहीं जाना च सामने और इसमें जादा बात करूँगों तो समय खर्च होगा आपको सिर्फ संकेत कर रहा हूं कि आज आप चाहे तो आज नहीं तो एक दो दिन में कुछ ऐसी पुस्तक हैं फिजियोलोजी एनाटॉमी की खरीद लें नहीं तो एक कलेंडर चार्ट आता है वो ले लें दो को समझ में आ जाएगा लीवर क्या है वेदर क्या है किड्नी क्या है आपस के इनके फंक्शन्स क्या है ये बात बागवट्टी जी कहते हैं कि थोड़ा शरीर को जान लो और भोजन को पहँचान लो अब उसमें आगे उन्होंने एक सूत्र लिखा है संस्कृत में कि शरीर क जानना अगर है तो ठीक है इसको जरा और समझिएगा शरीर को जानना है तो ठीक है लेकिन भोजन को पहँचानना सबसे ज़्यादा जरूरी माने उनका कहना ये है कि शरीर को जान लें तो ठीक है नहीं जाने तो भी भोजन को तो पहँचान लें और भागवत्टी जी ने पूरी विनमरता से पूरी गंभीरता से एक बात लिख़्ी है कि जिसने भोज़न को पहँचान लिया उसको जिन्दगी में कभी भी किसी चिकिसक की जरूरत तो नहीं पड़े गी अब भोजन को पहँचान लिया वाने रसोई घर को पहँचान लिया सीधी सी बात और बागवटी जी कहते हैं कि जीवन की सबसे बड़ी खोज अगर कोई है तो वो रसोई घर है और वो कहते हैं कि सबसे बड़ा विज्ञान अगर कोई है तो ये रसोई घर का विग्यान है जिसको भोजन विग्यान कहें या पाक शास्तर कला कहें जो भी बात आप कहना चाहें वो ये कहते हैं कि इस से बड़ी खोजपूरी दुनिया में हुई नहीं और अगले हजारों साल होगी नहीं इतनी गहरी बात वो कहकर चले गए यहां से वो कहते हैं कि पिछले हजारों साल में हुई नहीं भोजन से जादा रिसर्च और अगले हजारों साल में होगी नहीं और मैं अपने अनुवव से और आप खुद अपने अनुवव से ये बात कह सकते हैं कि दुनिया में भोजन और रसोई पर सबसे ज़्यादा रिसर्च अगर कहीं हुई तो भारत में हुई और अगले हजारों साल भी होगी तो भारत में ही होगी क्यों? दूसरे देशों में भोजन ही नहीं है रिसर्च क्या करेंगा? हो भोजन तब तो रिसर्च करें खालो या प्याज से खालो प्याज से खालो के आलू से खालो उसको बीच में काटके प्याज भर लो या प्याज बगल में रखके खालो उसको पीजा कह दो बर्गर कह दो हॉट डॉक कह दो कोल डॉक कह दो वो प्रपरेशन तो एक ही है न और वो प्रपरेशन है मैदे का मैद पाव रोटी डबल रोटी उसको वो मचली से भी खा सकते हैं गाय के मास से भी खा सकते हैं बकरे के मास से भी खा सकते हैं या वगएरा वगएरा कहीं से कुछ भीक में मिल गया दाल चावल वगएरा तो उसके साथ खा सकते हैं वो सब भीक में मिला हुआ है उनके यहां कुछ ह का था कि भारत महान है कि जर्मनी महान है ये जर्मनी के लोगों को आप जानते हैं थोड़ा शौविनिजम बहुत है खराब शब्द है शौविनिजम लेकिन मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ वो कहते हैं हम स्रेश्ट हैं दुनिया में हमसे बड़ा कोई नहीं हम सर्व स्रेश्ट ह वगएरा वगए, हिटलर भी यही कहता था तो उसकी महानता की हवा निकालने के लिए मैंने उससे कुछ सवाल कर लिए, तो परेशान हो गया, लेकिन जेर्मनी की असलियत सामने आ गई, मैंने उसको पुछा तुम्मारे देश में क्या होता है गन्ना होता है गन्ना शुगर केन तो उसने का नहीं होता आम होता है आम नहीं होता केला होता है नहीं होता चीकु होता है नहीं होता संत्रा होता है नहीं होता मुसम्मी होती है नहीं होती बहुत परिशान हो गया तो कहने लगा देखिए मिस्टर राजी उदिक्षित कोई भी मीठी चीज मेरे देश में नहीं होती अब बात आगे करिए कोई भी मीठी चीज मेरे देश में नहीं होती एक वाक्य में उसने खतम कर दिया फिर मैंने का अच्छा चलो मीठी चीज नहीं कड़वी चीज पूछते है मैथी होती है मैथी मैथी तो मीठी नहीं है तो मैथी होती है उसने का नहीं होती है पालक होता है नहीं होता चुकंदर होता है नहीं होता फिर थोड़ी देर में परेशान हो गया किन लगा हरे पत्ते की कोई चीज मेरे देश में नहीं होती तो मैंने का फिर होता क्या है तो उ भारत में क्या-क्या होता है, मीठी चीजों में क्या-क्या होता है, खटी चीजों में क्या-क्या होता है, कसेली या कड़वी चीजें क्या-क्या है, छे रस है ना, शड रस की बात कही जाती है, छे ओर रस में मैंने गिनाना शुरू किया, तो वो कहता है कि यार इसमें तो एक एंसाइक्लोपीडिया लिख जाएगा मैंने का यस भारत में इतना ही होता है और मैंने उसको जब ये कहा कि ये हर गाओं में होता है तब तो वो बहुत परिशान होगे मैंने का हर गाओं में होता है साथ लाख बत्तिस अजार गाओं है हर गाओं में ये सब होता है माने किसी गाओं को दूसरे पर निर्वर रहने की जरूरत नहीं है नमक को छोड़ कर तब उसने का कि सच में इंडिया इस ग्रेट ये ग्रेटनेस है अपने देश की हमको अगर ये समझ में आती है तो बागवट्टी जी की बाते हमको बहुत अच्छे से समझ में आएंगी मैं बागवट्टी जी के बारे में एक दो जानकरी और देकर विशे पर आना चाहता हूँ ये भूमिका के रूप में कह रहा हूँ बागवट्टी जी भारत देश के उन महान रिशियों में गिने जाते हैं जिन्होंने चरक से भी ज़्यादा काम किया ये बात को बहुत ध्यान से आप सुनिएगा लेकिन मैं विनमरता पूर्वक कह रहा हूँ अब तक हमने बार बार चरक का नाम सुना है चरक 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 बागवट्टी जी चरक के शिष्ष थे और चरक ने जितने साल काम किया उससे डेड़ गुना जादा काम बागवट्टी का है चरक जी के जाने के बाद चरक ने जो सूत्र लिखे है जो उनकी खोज है रिसर्च है चरक सहिता जो पूरा का पूरा शास्त्र है उसके एक-एक सूत्र को प्रमानित करने का काम बागवट जी ने किया प्रमानित करने का मतलब observation करना फिर जैसा result है वैसा ही प्राप्त करना जैसे चरक रिशी ने कहा ये खाने से ये होता है मानलो उन्होंने एक statement कर दिया कि ये वस्तू खाने से ये होता है बागवट जी ने उसको प्रमानित करने में 25 साल लगा दिये 20 साल लगा दिये 30 साल लगा दिये और जब तक देख नहीं लिया तब तक उसको लोगों को कहने लायक नहीं माना हमारे आयुरुवेद चिकितसा शास्त्र के जो विश्यशक्य हैं वो ये मानते हैं कि चरक जो थे महापंडित थे बहुत उचे स्थान के व्यक्ति थे लेकिन बागवट जी थे वो साधरन आदमियों के चिकितसक थे इसका मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि चरक ने जो बाते हैं बहुत गहराई से और गूर शब्दों में कहीं है बागवट जी ने उनको बहुत सरल करके साधरन लोगों की समझ में आए वैसा प्रस्तुती करण कर दिया है बागवट जी की ये दो पुस्तकें अश्टांग हिरदयम और अश्टांग संगरहम पढ़ने के बाद मुझे लगा कि मैंने चरक को पढ़ लिया शुशृत को पढ़ लिया निघंटू को पढ़ लिया सब को पढ़ लिया क्योंकि उन्होंने सब का निचोड डाल दिया उसमे और वो ये कहते हैं कि अब मैंने जो तैयार कर दिया है अश्टांग हिरदेम या अश्टांग संगरम ये आम आदमी के लिए है वो चाहे तो इसका पालन करे और अपने जीवन में मेरी तरह से सुखी और निरोगी रहे बागवट्टी जी 135 वर्ष तक जिंदा रहे और उनके शिष्ष बताते हैं कि उन्होंने इक्षा मृत्यू को धारण किया माने उनकी इक्षा हो गई थी कि अब बहुत दिन जिंदा रहने से कोई फाइदा नहीं है तो मृत्यू को वरण किया ऐसे पंडित आदमी इतनी कमांड अपने शरीर पर और वो ये कहते हैं जब मृत्यू को जा रहे थे तो उनके शिष्ष कह रहे थे कि परेशान हम हो जाएंगे आप चले जाएंगे उनका कोई परेशानी नहीं है ये शरीर छोड़ूँगा दूसरा धारण करूँगा जैसे तुम शर्ट बदलते हो मैं बदल लूँगा लेकिन अब मुझे जाना चाहिए इस शरीर का सीमा हो गया है ऐसे व्यक्ति जिनोंने मृत्यू को धारण किया अपनी इक्षा से उन्होंने जो कुछ अपने जीवन में किया है वो दो ही पुस्तकों में सारा समाहित है ती पुस्तकों में कुल मिलाकर साथ हजार सूत्र हैं सभी सूत्र संस्कृत में हैं ये तो आप जानते हैं क्योंकि उस जमाने में हिंदी थी नहीं तमिल थी नहीं तिलगू थी नहीं ज्यादा से ज्यादा संस्कृत ही थी या प्राकृत थी तो संस्कृत में उन्होंने सब कु पुरे देश में हम चलाते हैं स्वदेशी के लिए, उससे ये बहुत गहराई से जुडा है, क्योंकि हमारे अभयान में अब तक हम ये बात करते थे थे ना, कि घर में पेपसी कोला, कोका कोला मतला हो, क्योंकि विदेशी पे है, फिर मैं ये भी कहता था, ये पीने लायक नही है toilet cleaner है बहुत साल पहले में बोल के गया था चिन नहीं में अब सरकार ने भी माल लिया है कि toilet cleaner है और वैज्यानिकों ने सिद्ध कर दिया है कि toilet cleaner है तो ये बात हैं हम स्वदेशी अभियान में जोड़ कर चलते थे, जब मुझे पता चला कि इसी स्वदेशी अभियान का एक बड़ा हिस्सा है, पेपसी कोका कोला भारत से धन लूट कर अमेरिका ले जा रहा है ऐसे एलोपेथी चिकित्सा की दवाइं बना कर कमपनियां उससे भी ज़्यादा लूट कर ले जा रहे एक अमेरिकन कमपनी है, उसका नाम है प्रॉक्टर अंड गेंबल उसकी बैलन शीट मैंने देखी तो उनका मुनाफे का प्रतिशत 20,000 है, मने 20,000 परसेंट प्रॉफिट कमा रहे हैं वो भारत में पेपसी कोका कोला तो 1000 प्रतिशत पे काम कर रहे हैं प्रॉक्टर अंड गेंबल भी 1000 प्रतिशत पे काम करा एक अमेरिकन कमपनी है एली लिली, उनका प्रॉफिट परसेंटेज 35,000 है 35,000 प्रतिशत मुनाफ़ा कमा रहे हैं वो भारत में तो ध्यान में आया कि विदेशी कमपनिया पेपसी कोका कोला बेच कर जितना धन कमा रही है उससे कई गुना ज़्यादा एलोपेथी की दवाएं बेच कर कमा रही है और उस धन को कमाने में भारत के चिकितसक उनकी थोड़ी मदद कर रहे हैं क्योंकि वो उनी दवाओं का प्रेस्क्रिप्शन लिख रहे है जो ये कमपनिया बेच रही है मैंने बहुत सारे चिकितसकों से ये पूछने का लगातर प्रयास किया है कि आप इसी कमपनी की दवाएं क्यों लिखते है मानलो एक चिकितसक है बहुत पैसे वाला है प्रॉक्टर एंड गेंबल की ही दवाएं लिखता है बंबई में मैंने ये ज़्यादा काम किया और एक है वो एली लिली की ही लिखता है एक है सेंडोज की ही लिखता है एक सीबा गाईगी की ही लिखता है तो पता चला कि उनका कमिशन फिक्स है ये खराब शब्द बोलने के लिए आप मुझे माफ करेंगे डॉक्टरों का कमपनियों से कमिशन फिक्स है मने कमिशन जो कमपनी जादा देगी वो उसका प्रस्क्रिप्शन लिखेंगे इसका मतलब ये है कि उनको आपकी चिक्सा से कोई लेना देना नहीं है उनको अपने कमिशन की चिंता है और वो कमिशन खाकर ऐसी दवाएं भी लिखेंगे आपको जो जरूरत नहीं है गैर जरूरी है अक्सर आपने देखा है कि एक साथ कोई डॉक्टर का प्रस्क्रिप्शन है अठारे बीस गोलियां लिखी हुई है चार सुबह, चार दुपहर, चार शाम, चार रात गोलियां ऐसे खिलाते हैं जैसे सबजियां खाए हो और वो तो कहते हैं कि सबजी वबजी खाओ ही मत गोलियां ही खाते रहो हाँ, विटेमिन B के लिए भी गोली खालो, विटेमिन C के लिए भी गोली खालो विटेमिन A के लिए भी गोली खालो और गोली से भी ज़्यादा इंजेक्शन लगवालो और अब तो उनोंने पता नहीं क्या क्या सब बना दिया माने जो प्रकरती हमें दे रही है उसके चक्कर में न फसके ये गोलियों के चक्कर में फसो ताकि कंपनी का माल बिखे ताकि उनका भी कमिशन बढ़े ये पूरे देश में चल रहा है कहीं ज़्यादा कहीं कम मैं आपको विनम्रता पूरवक ये कहने आया कि जिस चिकित्सक को भगवान मान कर आप उसके पास जाते हैं पैसे भी देते हैं, फीस भी देते हैं लेकिन वो दवा आपको देता है कमीशन के आधार पर कि ज़्यादा कमीशन है तो ये दवा लिखनी है, नहीं तो नहीं लिखनी और भारत की सरकार बिलकुल भी फेल हो चुकी है इस कमीशन खोरी को रोकने में और मेडिकल काउंसिल अफ इंडिया के पास ऐसा कोई कारिक्रम नहीं है कि डॉक्टरों की कमीशन खोरी पर वो कंट्रोल कर सके जो शपत लेकर डॉक्टर निकल रहे हैं उसके ठीक उल्टे काम वो अपने जीवन में कर रहे है एक शपत उनको दिलाई जाती है वो शपत लेकर निकलते हैं उसमें बड़ी-बड़ी बाते हैं लेकिन जीवन ठीली कूर्ट का उल्टा है तो ये सब बातों को ध्यान में रखकर मुझे ऐसा लगा कि बागवट जी की बात जो वो कहते हैं कि 85 प्रतिशत जो जीवन की चिकित्सा है वो हर व्यक्ति स्वयम कर सकता है पंदरे प्रतिशत के हिस्से में विशेशक्य की जरूरत है तो मुझे लगा कि जो 85 प्रतिशत है वो तो जानो और वो जानने के लिए पाच्छे साल जो काम किया मैंने उसमें से कुछ सूत्र मैंने निकाले बागवट जी के 7000 सूत्र हैं सभी सूत्रों पे बात करूँ तो कम से कम तो महिना सवा महिना लगता है वो भी रोज तीन घंटे बात करूँ तो तो मैंने कहा और सोचा कि इतना समय किसी के पास भी नहीं है और शायद मेरे पास भी नहीं है तो इन में से कुछ सूत्र हैं जो बहुत जरूरी लगते हैं वो निकालो तो भारत में जैसे मैंने हारडीकर जी का नाम लिया उनकी मैंने मदद ली इसमें और हारडीकर जी के बरावर के कई ऐसे वैदे हैं उनकी मदद मैंने ली और मैंने का कि आप मुझे बताओ ये सूत्र, ये सूत्र, ये सूत्र, ये सूत्र, बहुत ही जरूरी है, बिना इसके आदमी का जीवन ही नहीं चलेगा, ये पहले मुझे बता दो, तो उन्होंने बताना शुरू किया, तो वो साथ हजार से घटके तीन हजार तक आए, फिर मैंने का ये तीन हजार में मुझे ब पंद्रे तो जरूर बता दू तो मैं तो आपको पचास तो कम से कम बताने ही वाला हूं क्योंकि अगले पाच्छे दिन मेरे पास समय है लेकिन उन पचासों में जो पंद्रे हैं वो सबसे महत्वपूर्ण हैं बागवट जी खुद मानते हैं और उनके नीचे के जितने भी व पहन हो तो जरूर निकाल लीजे नोटबुक है तो बहुत अच्छा होगा डाइरी है तो बहुत ही अच्छा होगा क्योंकि पता नहीं दुबारा कब कौन व्यक्ति इस विशे पर आप से बात करने आएगा और अगर नहीं है कागज पहन कौपी तो भी चिंता मत करिए क्यो तीन भाग में एक पुस्तक बनाई है पार्ट वन पार्ट टू पार्ट फ्री अश्टांग हिरदें भाग एक भाग दो भाग तीन मूल लेखक बागवट्ट जी है मैंने सिर्फ सलेक्शन किया है और सलेक्शन के साथ आज के हिसाब से उसको थोड़ा विशलेशित किया है जैसे मैं एक उधारेंट दू तो आपको मेरी बात समझ में है। बागवट जी ने एक सूत्र लिखा, अब मैं संस्कृत में बात नहीं करूँगा क्योंकि समय बढ़ जाएगा। एक सूत्र नों ने लिखा कि भोजन को बनाते समय, इसको माताएं बेहने सब बहुत ध्यान से सुने, पुरुष भी सुने तो अच्छा है। भोजन को बनाते समय, पवन का इस्पर्ष और सूरिका प्रकाश अगर नहीं मिला, किसको भोजन को। जिस भोजन को आप बना रहे हैं या पका रहे हैं, उसको पकाते समय, पवन का इस्पर्ष और सूरिका प्रकाश नहीं मिला, वो भोजन कभी नहीं करना। क्यों? तो वो आगे लिखते हैं, ये भोजन नहीं विश है। और फिर आगे लिखते हैं, कि दुनिया में दो तरह के विश हैं, एक ऐसे विश होते हैं, जो ततकाल असर करते हैं, और एक ऐसे विश होते हैं, जो धीरे धीरे असर करते हैं, ततकाल असर वाले विश, आप जानते हैं, जीप पर एक ड्रॉप डालो, मर जाओ, ऐसे बहुत विश हैं, और धीरे धीरे असर करने वाले विश माने दो साल में, पाँच साल में, दस साल में, पंदरे साल में, बीस साल में असर करेंगे और आपको मरने की स्थिती में पहुचा देंगे तो सूतर उनका इतना है, कि जिस भोजन को बनाते समय, पवन का इसपर्श और सूरिका प्रकाश ना मिले, वो भोजन को कदापी ना करें, क्योंकि वो विश है, अब ये तो सूतर है, पहले संस्कृत है, मैंने वो हटा दिया, संस्कृत नहीं कहा, सीधे हिंदी में कहा, अब इस हिंदी का विशलेशन करें हम, कहना क्या चाहते हैं और आज के हिसाब से विशलेशन करें, सन 2007 के हिसाब से विशलेशन करें, अब तक मैंने जो बोला वो बागवट जी का हिस्सा था, अब जो वो बोल रहा हूं वो मेरा हिस्सा है, बागवट जी कह रहे हैं कि प्रेशर कुकर एक ऐसी तक्नीक है जिसमें भोजन बनाते समय ना तो सूरी का प्रकाश जा सकता है ना पवन का इस परश उसको मिलेगा प्रेशर कुकर से जो भी है वो हवा बाहर तो आ सकती है बाहर की हवा अंदर जाने की उसमें कोई डिवाइस नहीं है कोई रास्ता नहीं सूरी का उसमें अंदर जाए ऐसी कोई टेक्नॉलजी उसमें डवलप नहीं हुई है तो बागवट्टी जी ने साड़े तीन हजार साल पहले का शायद उनको ये अंतर चेतना में आ गया होगा कि ये कभी न कभी आदमी प्रेशर कुकर बनाई लेगा ये बहने मजाक में कहा लेकिन आज के हिसाब से आपको समझ में आए इसके लिए तो वो ये कहते हैं कि प्रेशर कुकर का भोजन ना करें मने हमारे घर में एक प्रेशर कुकर है जिस पर बागवट्टी जी का सिध्धान्त लागू नहीं होता मने सिध्धान्त ऐसे लागू नहीं होता कि हम उसका खाना ख सर्च इंसिट्यूट वहां के दो साइन्टिस्टों ने का कि यार काम तो हमने करके देखा है बात सही है बागवोट जी मैं कहता हूँ यह टीवी पर बोलो तो नहीं का यह प्रेशर कुकर कंपनिया गर्दन काट देंगे हमारे टीवी पर नहीं बोल सकते हैं तुम चाहो तो मैंने का आपकी रिसर्च क्या कहती है वो यह कहते हैं कि यह जो प्रेशर कुकर है ज्यादा से ज्यादा या 99% अल्यूमीनियम के बने हुए है अल्यूमीनियम आप जानते हैं और वो यह कहते हैं कि भोजन रखने और बनाने का सबसे खराब मैटल अगर कोई है तो अल्यूम याने वो कहते हैं नाम नहीं लेना हमारा इसलिए मैं नहीं ले रहा हूँ वो यह कहते हैं कि हमारा 18 साल का रिसर्च यह कहता है कि अगर इस अल्यूमिनियम के प्रशर कोकर का खाना बार बार आप खाते जाओ तो गारेंटी है कि आपको डाइविटीस तो हो ही जाएगा, अर् तो उन्होंने का 48 बीमारियों को हम डिटेक्ट कर चुके हैं जो प्रशर कोकर के खाने से ही होती हैं और ये दोनों रिसर्चर सबसे ज़्यादा इन्होंने रिसर्च किया जेलों में, जेल हैं ना हमारी, वहां सभी कहदियों को अल्यूमिनियम के बरतन में ही खाना मिलता है आप जानते हैं, तो ये दोनों विग्यानिक लखनव के हैं, लखनव की जेल में, लखनव के आसपास की जेलों में इन्होंने बहुत काम किया, वो जेलों में जाते हैं और जो कहदियों के बरतनों में खाना खाते हैं, उनके ऊपर उन्होंने बहुत काम किया, और उन्होंन बारिधार्निकुं से रिपोर्ट लिने के बाद मैंने ये तैग कि पता करो कि ये । कब से आया क्योंकि ये ज़्यादा पुरानी चीज नहीं है तो पता चला सौ window सारिवा साल पहले आया सौ सारिवा साल पहले अंग्रेज्वों की सरकार थी अंग्रेजों की सरकार के वेग्यानिकों ने अल्यूमीनियम को हिंदुस्तान में इंट्रोड्यूस कराया और आपको सुनकर हिरानी होगी कि अंग्रेजों की सरकार का जो पहला नोटिफिकेशन आया अल्यूमीनियम के बरतन बनाने का वो जेल के कैदियों के लिए ही आया और उनका ये तैह हुआ था कि जेल के कैदियों को अल्यूमिनियम के बरतनों में ही भोजन दिया जाए क्योंकि ये सब भारत के करांतिकारी हैं और अंग्रेजों को इन्हें मारना है उस जमाने में आप जानते हैं جیل میں کوئی بھی होता था तो वो करانतिकारी होता था बगत सिंग हो या उदम सिंग, चंदर शेकर हो या आश्वाकॉला, राजिदेनाथ लाहरी हो या थाकूर रोशन सिंग यह सब तो करانतिकारी थे जो जेलों में जाया करते थे अंग्रेजों के जमाने इनको जान बूच कर अल्यूमिनियम के बरतन में ही खाना देना है ताकि ये जल्दी मरें या मरने की स्थती में आ जाए तो समझ बूच कर अंग्रेजों की सरकार ने अल्यूमिनियम के बरतन इस देश में इंट्रोड्यूस किये अब परिणाम क्या हुआ अंग्रेज तो चले गए लेकिन जेलों में आज भी ये नियम चल रहा है कि भोजन अल्यूमिनियम के बरतनों में ही दिया जाएगा अंग्रेज चले गए फिर भी ये काम चल रहा है और अब मुश्किल ये हो गई है कि वो जेलों से हमारे घर में आ गया और हमारे घरों से ज़्यादा गरीबों के घर में आ गया ज़्यादा गरीब लोगों के भोजन तो सारे अलियूमिनियम के बरतनों में ही बन रहे है और वो बिचारे बिना जाने बूझे ट्यूबर क्लोसिस और अस्थमा जैसी बीमारियों के शिकार हो रहा है तो बागवट जी का सूत्र तो बहुत सरल है, सिंपल है कि जो भोजन को बनाते समय सूरिका प्रकाश या पवन का इसपर्श ना मिले वो भोजन कभी नहीं करना, मैंने उधारन के लिए आपको समझा दिया कि प्रेशर कुकर का भोजन नहीं करना क्योंकि ये जहर है एक और चीज़ है अपने घर में, रेफ्रिजरेटर रेफ्रिजरेटर भी एक ऐसी वस्तू है, एक ऐसी डिवाइस है, एक ऐसी टेकनॉलजी है जिसमें सूरिका प्रकाश नहीं जा सकता, पवन का इसपर्श भी नहीं हो सकता और एक तीसरी चीज़ है अपने घर में, माइक्रोवेव ओवन इसमें भी सूरिका प्रकाश नहीं जा सकता, पवन का इसपर्श नहीं हो सकता मतलब सीधासा ये है, कि आधुनिक तक्नीकी से बनी हुई चीज़ें, जो हमारे घरों में आई है पिछले 15-20 वर्षों में, बागवट्टी जी के अनुसार, इन में रखा हुआ, पकाया हुआ भोजन विश है, तो ना करें नहीं तो क्या होगा, आप कहेंगे जी हम तो करेंगे, हम तो छोड़ नहीं सकते प्रशर कुकर को हम तो छोड़ नहीं सकते रेफ्रिजरेटर को, हम तो छोड़ नहीं सकते माइक्रोवेव ओवन को, क्योंकि इसमें भोजन से समय बचता है मेरा बहुत सारी माताओं और बहनों से तर्क हुआ है, वो यह कहते है कुकर में खाना बनाए से समय बचता है तो मैं उनसे पूछता हूँ ठीक है समय बचता है, तो बचे हुए समय का क्या करती है तो ज़्यादातर माताओं बहनों का उत्तर है, सास भी कभी बहु देखते है इधर प्रेशर को कर मैं खाना बना के समय बचा, फिर हमने टीवी के सामने वो समय इन्वेस्ट कर दिया तो नेट रिजल्ट क्या? और फिर मैं जब उनको समझाता हूँ कि ये जो आपने आदा घंटा या एक घंटा समय बचाया भोजन पकाने में ये आपका घंटों घंटों हॉस्पीटल में खराब कराएगा तब दो घंटे रोज के हिसाब से मालो बचा लिया और साल बर में आपने साथ-ाथ-सो घंटे बचा लिये कलपना करो फिर एक दिन हॉस्पीटल में भरती हो गए और दो-चार महीने वहाँ निकल गया net result क्या वही शून्न का शून्न तो ये एक सूत्र है जिस पर मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि भोजन को बनाते समय पकाते समय कोई ऐसी वस्तु जहां सूरी का प्रकाश ना जाता हो पवन का इस परश ना होता हो वो ना करें अब इसमें विशलेशन की जरूरत है बागवटी जी तो लिखके चले गए अब ये क्यों का जवाब हमें ढूंडना है और इसमें जरूरत हो तो आधुनिक विग्यान की मदद भी लेने है मॉडरन साइन्स ने कुछ लौजिक डवलप किये हैं कुछ अब्जर्वेशनस उन्होंने दिये है तो उनकी मदद से ये क्यों ना करें क्या कारण है यहां से अब बात में शुरू करता हूँ आधुनिक विग्यान क्या कहता है प्रेशर कुकर के बारे में ये जाने Pressure kukar एक ऐसी technology है जो खाने को जल्दी पकाती है ये है सीधा सा मतलब अब खाने को जल्दी पकाने के लिए ये Pressure kukar क्या करता है जो भुजन आपने उसमें अंदर रखा है पकने के लिए उस पर और जो पानी डाला है आपने भोजन पकाने के लिए उस पर अत्रिक्त दबाव डालता है ये है प्रेशर प्रेशर मने दबाव तो अत्रिक्त दबाव डालने की टेकनोलजी है प्रेशर कुकर और ये अत्रिक्त दबाव कहां से आता है प्रेशर कुकर में आपने डाल राली उपर से पानी डाला थोड़ा ह परशर कुकर आपके लिए अच्छा है सीटी लगाते ही क्या करता है पानी गरम होगा आप जानते हैं पानी गरम होने से वाश्पी करण शुरू होता है वेपराइजेशन शुरू होता है तो पानी की वाश्प परशर कुकर में चारों तरफ इकठी होई वो वाश्प जो है न एक डाल को तोड़कर दो तुकड़े जिसको दुईदल कहते है जेहन समाज के लोग तुरन समझ में आ जाएंगे दुईदल, चने की डाल, एरहर की डाल ये सब दुईदल है, इसको तोड़कर आपने डाल बनाई है अब ये डाल पानी में पड़ी है नीचे से गर्म, और उपर से भाप का दबाओ तो ये डाल जो है न फट जाती है फट ना समझते है, वो दरकना शुरू हो जाता है उसके अंदर के जो मॉलिक्यूल है, डाल के अंदर जो अनू है वो अनू एक दूसरे को जो जकड़ कर बैठे हुए है ये पानी का प्रेशर उन अनूओं को तोड़ता है और दाल दरकना शुरू होती है वो दाल दरक जाती है और पानी इतना गरम होता है तो उबल जाती है, पकती नहीं है उबलती है पकना और उबलने में अंतर है तो उबल जाती है और दरक जाती है आप खोलते हैं पांच मिनिट बद आपको लगता है दाल पक गई है पक नहीं गई है वो थोड़ी सॉफ्ट हो गई है नरम हो गई है क्योंकि नीचे से गर्मी पड़ी उपर से प्रेशर पड़ा वाश पका वो पकी नहीं है उबल गई है और उसका सॉफ्टनेस बढ़ गई है तो आपने खा लिया तो आपने कहा पकी हुई दाल खाली माफ करिए दाल पकी हुई नहीं है फिर आप बोलेंगे जी पकी हुई दाल और इस दाल में क्यांतर है पकी हुई दाल का आयुर्वेद में एक सिध्धान्त है आयुर्वेद में वैसे सभी सिध्धान्त हैं उसमें से एक मैं आपसे बता रहा हूँ आयुर्वेद चिकित्सा ये कहती है कि जिस वस्तू को खेत में पकने में जितना ज़्यादा समय लगता है जिस वस्तु को पकने में खेत में जितना ज़्यादा समय लगता है भोजन रूप में पकने में भी उसको ज़्यादा समय लगता है अब अरहर की दाल की बात करें आप मैंसे थोड़ा भी गाउं से जुड़ा हुआ कोई व्यक्ति होगा तो आप जानते हैं अरहर की दाल को खेत में पकने में कम से कम साथ से आठ महीने लगता है कम से कम साथ से आठ महीना लगता है क्यों? अरहर की दाल में जो कुछ भी है जिसको आप न्यूट्रियंट के रूप में जानते हैं माइक्रो न्यूट्रियंट के रूप में जानते हैं सुक्ष्म पोशक तत्यों के रूप में जानते हैं वो मिट्टी से दाल तक आने में सबसे ज़्यादा समय लगता है ये जो मिट्टी है ना खेत की ये माइक्रो न्यूट्रियंट्स का खजाना है खेत की मिट्टी में कैलशियम है खेत की मिट्टी में आईरन है खेत की मिट्टी में सिलिकॉन है कोबॉल्ट है जिप्टन है जोरोन है ये सब micronutrients खेत की मिट्टी में है ये पौधे की जड़ में आते हैं जड़ से तने में आते हैं तने से फल में आते हैं इस पूरी क्रिया में बहुत समय लगता है तो इसलिए डाल को पकने में समय लगता है तो आयरुवेद ये कहता है कि जिस दाल को खेत में पकने में ज़्यादा समय लगा उसको घर में भी पकने में ज़्यादा समय लगना चाहिए क्यों? ये जो micronutrients धीरे-धीरे absorb हुए हैं दाल में खीच कर आए हैं दाल में इनको dissolve होने में भी धीरे-धीरे ही समय लगेगा आप दाल क्यों खाना चाहते हैं? आप दाल खाना चाहते हैं प्रोटीन के लिए प्रोटीन कहां से आएगा? ये जो micronutrients का collection दाल में इकठा है इनके तूट जाने पर बिखर जाने पर तो वो बिखरने और तूटने में उसको देरी लगने वाली है क्योंकि आने में देरी लगी है ये प्रकरती का सिध्धान्त है आयुरवेद का नहीं कहना चाहिए ये प्रकरती का सिध्धान्त है बच्चे को पेट के अंदर गरभाशे में विक्सित होने में समय लगता है दुनिया में हर चीज को विक्सित होने में समय लगता है जल्दी कुछ नहीं होता इसलिए दाल भी जल्दी नहीं पकती बच्चा भी जल्दी नहीं होता सभी चीजों में ये है प्रकरती का नियम है और प्रकरती का दूसरा नियम है कि जिन चीजों को पकने में बड़ा होने में ज्यादा समय लगा है उनको डिजॉल्व होने में भी ज्यादा समय लगेगा और डाल जब डिजॉल्व होगी तब उसके प्रोटीन्स आपको मिलेंगे भोजन में इसलिए आप डाल खा रहें ताकि आपको प्रोटीन की कमी पूरी हो कुछ विटेमिन्स आपको चाहिए कुछ प्रोटीन्स आपको चाहिए कुछ और दूसरे अंश आपको चाहिए तो आयरुवेद का नियम बिलकुल सीधा है कि दाल जादा देर में पकी है तो घर में भी जादा देर में पके अब मेरे समझ में आया कि हमारे पुराने लोग जो बुजर्ग थे वो कितने बड़े वैग्यानिक थे मैं एक बार जगनात पुरी गया था आप भी गय होंगे तो वहाँ भगवान का प्रशाद बनाते हैं तो प्रशर कुकर में नहीं बनाते हैं आप जानते हैं हालांकि वो चाहें तो प्रशर कुकर रख सकते हैं क्योंकि जगनात पुरी के मंदिर के पास करोणों रुपई की संपत्ती है तो मैंने मंदिर के महिंत को पूछा कि ये भगवान का प्रशाद माने वहाँ दाल और चावल मिलता है प्रशाद के रूप में वो मिट्टी की हांडी में क्यों बनाते हैं आप में से जो भी गये हैं जगनात पुरी आप जानते हैं वो मिट्टी की हांडी में दाल मिलती है और मिट्टी की हांडी में चावल मिलता है या खिचडी मिलती है जो भी मिलता प्रसाद के रूप में तो मैंने महिंट को पूछा कि आप ये मिट्टी की हांडी में क्यूं बनाते हैं तो उसने एक exclusively कहा मिट्टी पवित्र होती है तो ठीक है पवित्र होती है ये हम सब जानते हैं लेकिन वो जो नहीं कह पाया महिंट वो आपको मैं कहना चाहता हूं कि मिट्टी ना सिर्फ पवित्र होती है बलकि मिट्टी सबसे ज़्यादा वेग्यानिक होती है क्योंकि हमारा शरीर मिट्टी से बना है मिट्टी में जो कुछ है वो शरीर में है और शरीर में जो है वो मिट्टी में है हम जब मरते हैं न और शरीर को जला देते हैं तो 20 ग्राम मिट्टी में बदल जाता है पूरा शरीर 70 किलो का शरीर, 80 किलो का शरीर मात्र 20 ग्राम मिट्टी में बदल जाता है जिसको राक कहते है और इस राक का मैंने विशलेशन करवाया एक लेबरेटरी में तो उसमें calcium निकलता है, phosphorus निकलता है, iron निकलता है, zinc निकलता है, sulfur निकलता है, 18 micronutrients निकलते हैं मरे हुए आदमी की राक में, ये सब वोई micronutrients हैं जो मिट्टी में हैं, इन्ही 18 micronutrients से मिट्टी वनी हैं, ये 18 micronutrients शरीर में हैं, जो मिट्टी में बदल जाता है, तो महंत क कहना के मिट्टी पवित्र है वो बहुत विग्यानिक स्टेट्मेंट है बस इतना ही है कि वो उसको explain नहीं कर सकता explain क्यों नहीं कर सकता आधुनिक विग्यान उसने नहीं पढ़ा या उसको मालूम नहीं है लेकिन आधुनिक विग्यान का result मालूम है पवित्रता result उसे मालूम है wishlation नहीं मालूम वो हमारे जैसे मूर्खों को मालूम है मैं अपने को उस महंत की तुलना में मूर्ख मानता हूं क्योंकि मुझे ये wishlation करने में तीन महीने लग गए वो बात तीन मिनट में समझा दिया कि मिट्टी पवित्र है तो ये मिट्टी की जो पवित्रता है उसकी जो माइक्रो न्यूट्रेंट्स की कैपिसिटी या कैपिबिलिटी है उसमें से आई है तो मिट्टी में दाल आई है दाल आपने पकाई है तो महंत कहता है कि मिट्टी पवित्र है इसलिए हम मिट्टी के बरतन में ही दाल पकाते हैं भगवान को पवित्र चीज ही देते हैं अब अब पवित्र चीज भगवान को नहीं दे सकते अच्छा मैं वो दाल ले आया और भुवनेश्वर लेके गया पूरी से भुवनेश्वर भुवनेश्वर में CSIR का एक लेबोरेटरी है Council of Science and Industrial Research का लेबोरेटरी है जिसको Regional Research लेबोरेटरी कहते है तो वहां ले गया कुछ वेग्यानिकों से का ये दाल है उन्होंने का हाँ ये पूरी की दाल है मैंने का इसका विशलेशन करना है इस दाल में क्या है तो उनके यार ये तो बड़ा मुश्किल काम है 6-8 महीने लगेगा मैंने का ठीक है फिर भी तो उनने का हमरे पास पूरे instrument नहीं है हमरे पास जो जो चाहिए वो नहीं है आप दिल्ली ले जाओ तो बहतर है तो मैंने का दिल्ली ले गया तो खराब तो नहीं होगी उनने का नहीं होगी क्योंकि ये मिट्टी में बनी है तो पहली बार मुझे समझ में आया मिट्टी में बनी है तो खराब नहीं होगी तो मैं ले गया दिल्ली तक सच मैं ले गया और भुवनेश्वर से दिल्ली पहुँचने में आप जानते हैं करीब करीब 36 गंटे से जादा लगता है दिल्ली में दिया कुछ वेग्यानिकों ने उस पर काम किया और उनका जो रिजल्ट है जो रिसर्च है जो रिपोर्ट है वो ये है कि इस दाल में एक भी माइक्रो निट्रियंट कम नहीं हुआ पकाने के बाद भी फिर मैंने उन्हीं वेग्यानिकों को कहा कि भाईया प्रेशर को करकी दाल का भी जरा देख लो तो उनका ठीक है वो भी देख लेते हैं तो प्रेशर कोकर की दाल को जब उन्होंने रिसर्च करके देखा तो उन्होंने का इसमें माइक्रो निट्रियंट बहुत ही कम है मैं पूछा परसेंटेज वाइस बता दो तो उन्होंने का अगर अरहर की दाल को मिट्टी की हांडी में पकाओ और 100% माइक्रो न्यूट्रियंट्स हैं तो कुकर में पकाने में 13% ही बचते हैं 87% नश्ट हो गए मैं पूछा कैसे नश्ट हुए तो उन्होंने का ये जो प्रेशर पड़ा है उपर से और इसने दाल को पकने नहीं दिया तोड़ दिया मॉलिक्यूल्स टूट गए हैं तो दाल तो बिखर गई है पकी नहीं है बिखर गई है तो खाने में हमको ऐसा लग रहा है कि ये पका हुआ खा रहे हैं लेकिन वास्तम में वो नहीं है पके हुए से मतलब ये होता है कि जो माइक्रो निूट्रियंट्स आपको कच्चे रूप में शरीर को उप्योग नहीं आते उनको आप उप्योगी बना लें इसको पका हुआ कहते है आयरुवेद में जो सुक्षम पोशक्तत कच्ची अरहर की डाल खाने में शरीर को उप्योगी नहीं आएंगे वो उप्योगी आने लायक बनाएं उसको पका हुआ कहा जाता है या कहेंगे तो उन्होंने कहा कि ये मिट्टी की हांडी की डाल बहुत बहुत क्वालिटी में उंची है बशर्ते की आपके प्रशर को करकी और दूसरी बात तो आप सभी जानते हैं वो मुझे सिर्फ रिपीट करनी है कि मिट्टी की हांडी की बनाए हुई दाल को खा लीजिए तो जो उसका स्वाद है वो जिंदगी पर नहीं भूलेंगे इसका मतलब क्या है भारत में चिकित्सा का और शास्त्र पाककला का ऐसा विग्जान विख्शित हुआ है जहां क्वालिटी भी मेंटेन रहेगी और स्वाद भी मेंटेन रहेगा तो मिट्टी की हांडी में बनाई हुई दाल को खाएं तो स्वाद बहुत अच्छा है और शरीर की पोशकता उसकी इतनी जबरजस्त है कि दाल का सही खाने का मतलब उसमें है तब मैंने गाओं गाओं घूमता रहता हूं तो पूछना शुरू किया तो बोलते हैं लोग कि जादा नहीं 30-40 साल पहले सब घर में मिट्टी की हांडी की दाल थी मेरी दादी को पूछा तो दादी कहती है कि हम तो जिन्दकी भर मिट्टी की दाली खाते रहे तब मेरे समझ में आया कि मेरी दादी को डाइबिटीज क्यों नहीं हुआ तब मुझे समझ में आया उसको गुटने का दर्द क्यों नहीं हुआ तब मुझे समझ में आया उसके 32 दाद मरने के दिन तक सुरक्षित थे क्योंकि हमने उसका अंतिम संसकार किया अगले दिन जब राखी लेने गए तो सारे दाद उसके 32 के 32 निकले तब मेरे समझ में आया कि 94 साल की उमर तक मरते समय चश्मा क्यों नहीं लगा उसकी आँखों पे और जीवन के आखरी दिन तक अपने कपड़े खुद अपने हाथ से धोते हुए मरी थी ये कारण है कि शरीर को आवश्यक माइक्रो न्यूट्रियंट्स की पूरती अगर नियमित रूप से होती रहे तो आपका शरीर ज्यादा दिनों तक बिना किसी दूसरे की मदद के काम करता है तो माइक्रो न्यूट्रियंट्स पूरा सप्लाई मिला दाल में जो खाई थी उसने मिट्टी की हाड़ी में पका पका के और ना सिर्फ दाल पकाती थी वो मिट्टी की हाड़ी में बलकि दूद भी मिट्टी की हाड़ी में पकाती थी गी भी मिट्टी के हाड़ी से ही निकालती थी दही का मठा भी मिट्टी के हाड़ी में ही बनता था अब मेरे समझ में आया कि हजारों साल से मिट्टी के बरतन क्यों इस देश में आये हम भी अलुमिनियम बना सकते थे देखिए बात मैं आपसे कहने जा रहा हूँ वो ये कि हिंदुस्तान भी 2000 साल पहले 5000 साल पहले अल्यूमिनियम बना सकता था क्योंकि अल्यूमिनियम का रौ मिटीरियल इस देश में भरपूर मात्रा में है बॉक्साइट हिंदुस्तान में बॉक्साइट के खजाने भरे पड़े हैं करनाटक बहुत बड़ा भंडार तमिलनाडू आंद्रप्रदेश बॉक्साइट के बड़े भंडार है हम भी बना सकते थे अगर बॉक्साइट है तो अल्यूमिनियम बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है लेकिन हमने नहीं बनाया क्योंकि उसकी जरूरत नहीं थी हमको जरूरत थी मिट्टी की हांडी की इसलिए हमने मिट्टी की हांडी बनाई और उसी पर सारे रिसर्च और एक्सपरिमेंट किये इसलिए कुमारों की एक पूरी की पूरी जमात इस देश में खड़ी की गई कि तुमको भाया मिट्टी के ही बरतन बनाने है माने तुम से बड़ा वेग्यानिक कौन अब ये कुमार जो इतने बड़े वेग्यानिक हैं इस देश के जो मिट्टी के बरतन बनाकर हजारों साल से दे रहे हमारे स्वास्त की रक्षा करने के लिए हमने उनको नीची जाती बना दिया हम कैसे मूर्ख लोग वो नीचे कहां है जरा बताईए अगर प्रेशर कुकर की कमपनी जो बना रही है प्रेशर कुकर वो उचा आदमी है तो ये कुमार नीचा कैसे हो गया ये उचा नीचा हमने डाल दिया इस देश में इसी ने देश का सत्यानाश कर दिया ये उचा नीचा कुछ तो अंग्रेजों ने डाला कुछंग्रेजों के पहले जो मुसल्मान थे उन्हों ने डाला और कुछंग्रेज और मुसल्मानों के जाने के बाद हम काले अंग्रेजों ने इसको ऐसा पक्का बना दिया कि कुमार इस देश में बैक वर्ड क्लास है जो सबसे बड़ा वेग्यानिक काम कर रहा है मिट्टी के बरतन बना-बना कर आपके माइक्रो निूट्रियंट्स को आपके सुक्ष्म पोशक तत्तों को कम नहीं होने देने के लिए मिट्टी का सेलेक्शन करता है वो आपको मालूम है हर एक मिट्टी से बरतन नहीं बनते एक खास तरे की मिट्टी है वही बरतन बनाने में काम आती है और एक खास तरे की मिट्टी है जो हांडी बनाती है दूसरे खास तरे की मिट्टी इसमें कुलड बनता है तीसरे खास तरे की मिट्टी में हजारों साल से कर रहे बिना किसी युनिवर्सिटी में पढ़े हुए कर रहे है तो हमें तो वंदन करना चाहिए, उनके सामने नत्मस तक होना चाहिए कितने महाल लोग है दुरुभाग इसे सरकार की केटेगरी में वो बैक्वर्ड क्लास में आते हैं तो ये जो मिट्टी के बरतन की बात हुई वो मिट्टी के बरतन की बात इसलिए कि माइक्रो न्यूट्रियंट्स का सब कुछ सामन रहता है इसलिए हमारे हाँ मैल्यूमिनियम के बरतन या दूसरे मैटल के बरतन का चलन कम है भगवान के लिए तो बनाते नहीं धातूओं के बरतन में खाना नहीं बनता सभी मंदिरों में भोजन और प्रसाथ ज्यादतर मिट्टी के तो आप भी कर लीजे ये काम प्रशर कुकर निकालिए मिट्टी के हांडी ले आईए तो आप कहेंगे जी दाल देर में पकेगी सिधान्ती वही है दाल का तो जो देर में खेत में पकी है वो देर में घर में भी पकेगी तो आप बोलेंगे फिर time management कैसे होगा मैं आपको सरल बता देता हूँ दाल को हांडी में रख के चढ़ा दीजे बाकी सब काम करते रहे घंटे घंटे में पक जाएगी उतार लीजिए फिर खा लीजिए गंटे डिढ़ घंटे में आपके जालू पोचा दूसरे बरतन साफ करना कपड़े साफ करना यह जो बनाते समय पकाते समय सूरी के प्रकाश से बंचित हो और पवन के इस पर्ष से बंचित हो ये तभी संभव है जब आप खुले बरतन में खाना बनाएं तो पवन भी अंदर आएं और सूरी का प्रकाश की किरणे भी अंदर आएं खुले बरतन में और वो खुला बरतन सबसे अच्छा मिट्टी का हांडी आप कहें जी मिट्टी की हांडी के बाद अगर कोई चीज है तो हमारे यहां एक मैटल बनता है जिसको आप लोग कहते हैं एलॉई है कांसा कांसा आपने सुना देख शायद देखा भी हो कईसी के घर में तो दूसरा सबसे अच्छा माना जाता है कांसा तीसरा सबसे अच्छा माना जाता पीतल अब ये कांसे और पीतल में भी हमने काम कर लिया कि अरहर की दाल को कांसे के बरतन में पकाएं तो उसके सिर्फ तीन प्रतिशत माइक्रो न्यूट्रियंट कम होते हैं 97% मैंटेन रहते हैं पीतल के भगोने में पकाएं तो 7 प क्वालिटी चाहिए तो आपको मिट्टी की हांडी की तरफ ही जाना पड़ेगा क्वालिटी ओफ लाइफ की अगर बात आप करेंगे माने जो खा रहे हैं वो पूरे शरीर में पोशकता दे ये लाइफ की क्वालिटी की बात आप करेंगे तो मिट्टी की हांडी की तरफ ही ज इस इंडिया से निकल के भारत की यात्रा करनी पड़ेगी और मैंने पिछले एक दो वर्षों में ये बातें गाउं गाउं में कहना शुरू किया है तो इसका परिणाम पता है क्या कि कुमारों की इज़त बढ़ गई है गाउं में गाउं वाले समझतें कि ये तो कोई बड़ा काम कर रहे हमारे लिए और मैं मानता हूं कि मेरे व्याख्यान की अगर कोई सार्थकता है तो वो ये कि कुमारों की इज़त इतनी बढ़ जाए कि वो पंडितों के बरावर आ जाए क्योंकि वो किसी से नीचे नहीं है क्योंकि वो किसी से छोटे नहीं है बले वो मिट्टी के बरतन बना रहे हैं बहुत वैग्यानिक काम वो कर रहे हैं और मजे की बात कि वो हांडी बना के आपको 20-25 रुपए में ही दे रहे हैं प्रेशर कुकर तो ढ़ाई तीन सो रुपे का है. और सबसे मज़े की बात कि ये हांडी जब खतम होगी मने इसकी लाइफ पूरी हो जाएगी तो ये हांडी फिर मिट्टी में मिल जाएगी और फिर वोई मिट्टी से हांडी बन जाएगी. दुनिया में ऐसी कोई वस्तू नहीं है. प्रेशर कुकर के बारे में तो नहीं कह सकते हैं. बायो डिग्रेडिबल है. तो आप कोशिश करें, अपने घर में थोड़ा परिवर्तन करें. अब मैं आखरी बात जो आज की कह रहा हूँ वो ये. मैंने पिछले दो वर्षों में, मैं होमियोपेथी की भी चिकित्सा करता हूँ. तो बहुत सारे पेशेंट मुझे फोन करते हैं, राजी बाई, ये, ये, ये. तो मैंने कुछ पेशेंट को खास कर कहा, कि देखो भाईया, आपको मैं कोई दवा नहीं दूँगा. तो कहने लगे, फिर बीमारी कैसे ठीक होगी. मैंने का, एक ही काम करो, मिट्टी की दाल खाना शुरू करो. मिट्टी की हांडी में रख्के होई दाल खाना शुरू करो. चावल खाना है तो मिट्टी की हांडी का. कहने लगे, राजी बाई, कौन करेगा ये सब? मैंने का, आपकी बीबी करेगी या आप करोगे. अगर जिंदगी चाहिए, तो जख मार के आप करोगे. नहीं तो अमरीका जाओ, कनाडा जाओ, जर्मनी जाओ, लाखों रुपए खर्च करो, फिर भी जख मार के वापस आओ. डॉक्टर कहेगा, इलाज नहीं है. तो आप देख लो, तो जो गंबीर मरीज है, वो आप जानते हैं, वो कुछ भी करेंगे, जो आप कहें. तो मेरे पास कुछ डाइबिटीज के क्रोनिक पेशेंट हैं, बहुत क्रोनिक, जिनका यूनिट, शुगर यूनिट 480 के ऊपर हैं. ऐसे 100 से जादा पेशेंट. कुछ गुजरात में हैं, कुछ राजिस्तान में हैं और कुछ बंबई में. मैंने उनको कहा, ध्यान से मिट्टी का बरतन ले आओ और शुरू करो. अब बरतन लाने में तकलीफ होई, तो कुमार को ढूणना पड़ा तो, लेकिन मिल गया. वो आठ से 9 महिना हो गया, नियमित रूप से मिट्टी की दाल और मिट्टी का चावल मने हांडी की दाल और हांडी का चावल हांडी की खिचुडी नियमित रूप से खा रहे हैं, और अब तो उन्होंने मिट्टी का तवा भी ले आया अपने घर में, रोटी बनाने के बिना किसी injection के, बिना किसी tonic के, और हुमियोवेदी की कोई दवा नहीं दी मैंने उनको, कुछ लोगों को ज़्यादा परेशानते दवा भी दो, दवा भी दो, उनको placebo दे दिया, placebo समझते हैं, खाली गोली, दवा नहीं डाली, तो patient को लग रहा है कि मैं दवा खा रहा हूं, दवा खा के अच्छा हो रहा हूं, मुझे मालूम है कि वो कोई दवा नहीं है, वो प्लैसी वो है, वो अच्छा हो रहा है, उस मिट्टी की दाल खाके, मिट्टी का चावल खाके, मिट्टी की खिचड़ी खाके, ये एक सूत्र पूरा होता है, साड़े आठ का समय हो गया है, आगे कल दूसरा सूत्र, तीसरा, ऐसे करकर के जो सबसे जरूरी पंद्रे है, वो पहले बताऊंगा, और उसके आगे बलता जाएंगा। आभार धन्यवार।